नमस्कार, Bhiwani Hulchal में आपका स्वागत है। शहीद स्मारक पर पूर्व सैनिकों का शहीद स्मारक को लेकर के धरना चला हुआ था। एसडीएम Bhiwani मौके पर पहुंचे हैं, इन्होंने जायजा लिया है शहीद स्मारक का। अधिकारियों को मौके पर सख्त निर्देश भी दिए गए। ये जानकारी लेने का प्रयास करेंगे। सर, स्वागत है सबसे पहले आपका। किस प्रकार की आपको शिकायतें मिली हुई थी? पूर्व सैनिक धरने पर बैठे हुए थे, आज क्या-क्या निर्देश दिए गए?
देखिए, इसमें शिकायत नहीं थी। पूर्व सैनिकों का हमारे से एक आग्रह था कि जो बजट आया है, जो इसका काम चल रहा है, जो टेंडर की प्रक्रिया हुई है और जो टेंडर के अधीन जो काम हो रहे हैं, उससे अलग ये चाहते थे कि जो ट्राई पिलर का जो स्मारक आप मेरे पीछे देख रहे हैं, इसको दोबारा से डेवलप किया जाए। कहीं ना कहीं इसके स्टेबिलिटी बारे इनके मन में आशंका थी कि तीस साल पहले जब बना था, अभी भी अगर इसी को रीडेवलप करवाया जाएगा तो कहीं ना कहीं स्टेबिलिटी में कोई इशू ना आ जाए, उसके लिए रीडेवलप करवाना चाह रहे थे। तो उसमें जैसा कि हमारे S D O B and R विभाग के हैं जो काम कर रहे हैं, उन्होंने भी बताया, जो यहाँ पर कॉन्ट्रैक्टर काम कर रहे हैं या फिर जो इन्होंने third party contractor doctor Fixit से करवाया है, उसमें पूरा आश्वासन इनके द्वारा दिया गया। क्योंकि देखिए, ये लोड बियरिंग स्ट्रक्चर नहीं है, इसके ऊपर कोई वजन ऊपर से नहीं है, तो इसमें स्टेबिलिटी के कोई इशू नहीं आएगा, नंबर एक। नंबर दो, जो हमारे पास परमिशन है, जो हमारे पास बजट है, जो हमने टेंडर किया है, वो इसका रीमॉडलिंग का किया है, इसके पुनरुद्धार का किया है, इसको दोबारा बनाने का नहीं किया। तो आज के दिन हमारे पास वो परमिशन भी नहीं है। आचार संहिता लगने के बाद अलग से टेंडर इसमें हम कर भी नहीं सकते और वो नेसेसरी भी नहीं है। वो हमारी बात हुई है, मैंने भी कन्वे किया है और हमारे जो पूर्व सैनिक हैं उन्होंने भी इस बात पर सहमति जताई है कि इसमें दोबारा से बनाए जाने की अभी इसमें ज़रूरत नहीं है। हाँ, हालांकि आगे भविष्य में हम इसको और भव्य बनाने के लिए प्रपोजल चलाएंगे, जिसका बजट आता है तो उसके अनुरूप काम किया जाएगा। स्टेबिलिटी की जहाँ तक बात थी, वो इस बात पर भी सहमति बनी है, हमने आश्वासन दिया है कि इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। वाटर प्रूफिंग का भी काम है जो मैंने अब मौके पर भी जाकर देखा है, बिल्कुल तसल्ली बख्श किया जा रहा है। इसके अलावा कोई भी ट्रस्ट डेफिसिट इसमें ना रहे, इसलिए हम पूर्व सैनिकों से दो मेंबर हम एक कमेटी में गठित कर रहे हैं, उसमें लगाएंगे ताकि उनकी संतुष्टि की रिपोर्ट के बाद ही हम ये काम पूरा माने और उसकी पेमेंट की जाए। अच्छा, इसके अलावा एक दो और रिक्वेस्ट, जैसे दीवार को शिफ्ट करने की और पेड़ों के प्रूनिंग की या नीचे के जो ड्रेन पाइप है उसको लेवल करने की आई है, वो हमने मौके पर निर्देश दिए हैं, वो पूरा करवा दिया जाएगा।
शुक्रिया। ये नगर प्रशासन पर आप आरोप लगा रहे थे बार बार में, ये घोटाला है, घपला है, नगर प्रशासन लाखों का पैसे का बर्बाद करना चाहता है, ये इस प्रकार की जो बातें थी। आज एसडीएम Bhiwani पहुंचे हैं, कितना आश्वस्त हैं आप और क्या ये मामला था?
ऐसा है कि नगर परिषद का नहीं, ये जो पीडब्ल्यूडी बी एंड are का जो पैसे का घोटाले का था और जो इसमें था, एसडीएम साहब ने हमें आश्वासन दिया है कि जिस प्रकार से आप बता रहे हैं हम बनाएंगे। कुछ हमारी डिमांडें थी कि इसको यहाँ से हटा के आगे पीछे कर दिया जाए, जो कि रिटेंडरिंग के अंदर ही हो सकता था।
पहले संदेह क्या था?
पहले संदेह ये था कि जो ये तीन पिलर थे ये जर्जर हालत में थे और हमें ये लग रहा था कि ये चल ही नहीं सकता, लेकिन अभी एसडीएम साहब ने आश्वासन दिया है, मौके पर जो एक्सपर्ट बुलाए गए हैं उन्होंने आश्वासन दिया है कि भाई हम इसकी जिम्मेवारी लेते हैं और एसडीएम साहब ने खुद जिम्मेवारी ली है कि ये नहीं गिरेगा। उसके बाद सभी पूर्व सैनिक साथियों ने एक मत से कहा है कि कहीं ना कहीं अगर हम इस मामले को उलझा के रखते हैं तो आचार संहिता की वजह से जो हमारा शहीद स्मारक का कार्य है वो रुक जाएगा और हम किसी भी प्रकार से शहीद स्मारक के कार्य को रोकने के लिए तत्पर नहीं है, क्योंकि हमारी भव्यता अभी हमारा जो एक कार्यक्रम जो आ रहा है तेईस मार्च का वो नहीं हो पाएगा। इसके बाद जब हम प्रतिवर्ष जो हम कारगिल विजय दिवस मनाते हैं तब तक तो ये हमारा तैयार हो जाए। इस वजह से जो बाकी हमारी मांगे थी वो एसडीएम साहब ने मौके पर ही निपटारा कर दिया और सभी पूर्व सैनिक साथी उससे संतुष्ट हैं। तो इसके लिए मैं एसडीएम साहब का तहे दिल से धन्यवाद करते हैं सभी पूर्व सैनिक कि उन्होंने मौके पर आए और हमारे धरने को संज्ञान में लिया। और एक बार फिर सरकार का भी धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने ये यहाँ पे ये भी मैं जोड़ना चाहूँगा कि उन्होंने हमें आश्वासन दिया है कि अगला जब भी टेंडर होगा इसका जो टेंडर होगा वो मेंटेनेंस का नहीं होगा, कंस्ट्रक्शन का ही टेंडर होगा और जो म्यूजियम की डिमांड पूर्व सैनिकों ने रखी है तो वो अगले टेंडर में रखी जाएगी ताकि इसको फिर से दोबारा से डेमोलाइज करके नए तरीके से बनाया जाए।
धरना समाप्त हो जाएगा अभी?
बिल्कुल, अभी हमारे सभी साथियों ने निर्णय लिया है। हरिकिशन साहब जो हमारे पिचासी वर्ग के पूर्व सैनिक थे जो बैठे थे, उन्होंने बता दिया है कि धरना अभी हम एसडीएम साहब के आश्वासन पर अगले पंद्रह मिनट में हम इसको खाली कर देंगे। ताला हमने खोल दिया है और चाबी जो यहाँ का कॉन्ट्रैक्टर है उसको दे दी है, वो कार्य कर सकते हैं। और साथ ही साथ
आने आने वाले समय में यदि आप संतुष्ट नहीं होते हैं तो क्या दोबारा धरने की नौबत आएगी?
पहली बात तो ऐसा आना नहीं चाहिए क्योंकि एसडीएम साहब ने खुद किया है और हमारे दो मेंबर भी शामिल किए हैं कमेटी पे, तो पूर्व सैनिकों के इस कार्य में पूरी निगरानी रहेगी। हाँ, फिर भी अगर कोताही बरती गई तो फिर से सब सब कुछ उन्होंने बताया कि आप हमें तुरंत बताइए, धरने की नौबत ही नहीं आएगी।
बता के गए वो।
हमें धरना इसलिए देना पड़ा कि कहीं ना कहीं सरकार के साथ होने पर हम दो तीन बार गए, डीसी साहब किसी कारणवश नहीं मिल पाए, हमने जो ज्ञापन दिया उस पर किसी कारणवश संज्ञान नहीं हो पाया। अगर पहले ही संज्ञान हो जाता तो हमें धरने पे बैठने की ज़रूरत ही नहीं थी, क्योंकि हम पूर्व सैनिक हैं और अनुशासित हैं। हम नहीं चाहते कि किसी भी प्रकार का कोई धरना इस देश में कोई भी धरना चले।
सांसद धर्मवीर सिंह का भी समर्थन था कल आपका या नहीं था?
किस चीज़ का जी?
नहीं।
सांसद धर्मवीर सिंह ने कोई आश्वासन दिया आपको?
नहीं, हमारे पास कोई राजनीतिक पार्टी, हमने सभी राजनीतिक पार्टियों को मना कर दिया था शुरू में ही धरने पे बैठते ही कि ये मामला सिर्फ और सिर्फ शहीदों का है, इसमें राजनीति ना की जाए, प्रशासन से जुड़ा मामला है।
प्रशासन से जुड़े
जो भी संगठन, सामाजिक संगठन धरने को समर्थन दे सकते हैं, किसी भी राजनीतिक पार्टी का हमने कोई भी समर्थन नहीं लिया, ना ही हमने हमने बार बार अपनी बाइट में भी आपके चैनल के माध्यम से भी यही कहा है कि सरकार ने बहुत ही सम्मानित राशि साढ़े पच्चीस लाख दी है, उसका सदुपयोग प्रशासन करे। तो प्रशासनिक अधिकारी एसडीएम साहब ने आश्वासन दे दिया तो हम आश्वस्त हैं और कार्य अच्छा होगा। हमारे दो पूर्व सैनिक साथी इस कमेटी में हैं, वो पूरी निगरानी रखेंगे, गड़बड़ होगी तो फिर एसडीएम साहब को पकड़ेंगे।
जी सर, आज एसडीएम Bhiwani ने दौरा किया है शहीद स्मारक का, कितना आश्वस्त है, आगे का क्या स्टैंड रहेगा, क्या कदम रहेगा अभी?
देखिए, ये लिपा पोती करने के लिए इस प्रकार के धरनों को थोड़ा सा एक मीठी गोली पकड़ाने के लिए आते हैं। उम्मीद करते हैं अगर एसडीएम साहब आए हैं तो इसके ऊपर संज्ञान लें। जो समस्या है आज जो देश के लिए अपनी कुर्बानियाँ दे देते हैं उसमें भी को, कोताही बरतते हैं। बताइए, ये ये शहीद स्मारक अकेले हमारा नहीं है, ये तो पूरे देश को गर्व होना चाहिए, इस पूरी सरकार को गर्व होना चाहिए। जब एक सैनिक सीमा पर खड़ा होता है, माइनस टेम्परेचर हो या तपता हुआ रेगिस्तान हो, तब तब जा कर के देश का एक एक बच्चा बच्चा महफूज और अच्छी नींद लेता है। और आज उसमें भी जो है ये हो रहा है, इससे बहुत भयंकर बात नहीं हो सकती। मैं तो कहता हूँ ऐसे जो हमारे अधिकारी हैं ये सिर्फ लिपा पोती करके इस पैसे को लेफ्ट राइट करने के चक्कर में इनको शर्म आनी चाहिए। और पूरा देश जाग चुका है, क्योंकि जो सही जिन सैनिकों ने अपनी पूरी जवानी सीमा पर लगाई हो, कुर्बानियाँ दी हों, और उनके उसमें भी अगर इस प्रकार की कोताही पड़ती है तो मैं तो कहता हूँ इससे गिरी हुई बात नहीं हो सकती।
सैनिकों का एक इतिहास है और भारतीय सैनिकों का तो एक पूरी दुनिया के अंदर इतिहास है कि जो इस और Bhiwani के अंदर ये तो वीरों की भूमि रही है और इसके अंदर अगर एक शहीद स्मारक की इतनी जर्जर हालत तक पहुंचता है, क्या प्रशासन की आंखें बंद थी? क्या उनके ऊपर पट्टी बंधी हुई थी?